नमस्कार दोस्तों, निखरो आप फूलों की तरह, बिखरो आप खुशबू की तरह। इसी के साथ मैं रुकुम अत्री आपके समक्ष एक ऐसे पौधे से परिचय कराऊँगी जिसका नाम है Acalypha wilkesiana और इसको हम सामान्य भाषा में COPPER LEAF Plant कहते हैं। इसकी जो लीफ है वो कॉपर के समान चमकती हैं और पीली और हरी होती हैं, परंतु इसी तरह इनकी चार पांच जातियां होती हैं जो हर जाति दो कलर की होती है और जो हल्का और ब्राइट रंग होता है, जैसे इसमें पीला रंग दिख रहा है, इस पीले रंग में हरी हरी बिंदियां हैं। उसी तरह दूसरे पौधों में भी जो पत्ती का कलर डार्क है उस पत्ती की इसमें छींटे या बिंदियां पाई जाती हैं, जिससे कि इन प्लांट की बहुत अच्छी शोभा बढ़ जाती है और बहुत ही सुंदर दिखता है। इस पौधे की दूसरे पौधों से विशेषता यह है कि इसमें ये तना, ये देखिए, ये दिखाया मैंने आपको, ये तना है और ये तना सीधा जाता है ऊपर, ये, और ऊपर आके पत्तियां मुकुट के समान दिखाई देती हैं। ये मुकुट बन जाता है और मुकुट के समान दिखाई देती है, जिससे कि पौधा बहुत ही सुंदर लगता है। और इसमें बीच में फ्लावर्स होते हैं, ये देखिए, ये, ये जो डंडियां हैं 10 से 12 सेंटीमीटर की होती हैं, ये वाली, ये, ये इसमें फीमेल और मेल फ्लावर होते हैं, दोनों अलग-अलग होते हैं। ये सदाबहार प्लांट होता है, evergreen plant कहलाता है। और इसमें इसकी जो लंबाई है वो 2 मीटर होती है। इसकी झाड़ी, झाड़ी नुमा ये पौधा होता है जिसको हम झाड़ी ही बोल सकते हैं। और यदि हम इसको छोटा रखना चाहते हैं तो इसको हम गमले में लगा देते हैं। और ये जो मुकुट के समान रचना है ये पौधे की विशेषता भी है और पौधे में चार चांद लगा देती है। इस गार्डन को सुंदर बनाने के लिए हम इसका प्रयोग करते हैं। ये evergreen plant है, इसको कटिंग के द्वारा भी लगाया जाता है। और इसको तने के, जो मैंने अभी आपको तना दिखाया है, देखिए ये वाला, इस तने को काट लेंगे तिरछा करके 45 डिग्री पर और इसकी पत्ती यहाँ हटा के और इसको हम गमले में लगा देते हैं। बहुत ही आसानी से वो उग जाता है, बहुत ही, अ, सरल पौधा है। इसको लगाते वक्त हमें ध्यान रखना है, जैसे हम और पौधों में रखते हैं कि इसमें पानी रुकना नहीं चाहिए और इसकी निकासी बहुत अच्छे होना चाहिए, बस नमी बने रहना चाहिए। ये बरसात के मौसम में उगाना इसको बहुत ही अच्छा माना जाता है। गमले की जो मिट्टी है उसमें 50% गार्डन सॉइल, 30% कंपोस्ट खाद और 20% सैंड, ये हम मिलाकर गमला बना लेते हैं और गमले में डाल देते हैं, या फिर हम ज़मीन में, जब मैंने तो इसको ज़मीन में लगा रखा है, देखिए, ये देखिए, साथ में मैंने इसके ऊपर हट जोड़ की बेल भी चढ़ा रखी है और ये मेरी झाड़ी नुमा आकार इसने ले लिया है, जो कि मुझे बहुत ही अच्छा लगता है।
ऐसे ही आप कर सकते हैं सब। और इसके बाद ये पौधे में ख़ास बात ये है कि ये ऑर्नामेंटल इंडोर प्लांट ब्यूटीफुल पौधा है, परंतु साथ में इसका मेडिसिन use भी है। इसको मधुमेह, पीलिया, asthma, high blood pressure, bronchitis और त्वचा रोग में इसका उपयोग किया जाता है। और हमारे यहाँ पर जो भी हमारी वायु है वो थोड़ी प्रदूषित तो रहती है, क्योंकि यहाँ पर वाहन चलते हैं और भी प्रॉब्लम्स हैं, तो ये एयर का प्रदूषण को रोकती है। इसका बहुत ही अच्छा इस्तेमाल होता है इसके लिए। आ, कैसा लगा वीडियो? यदि अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और मुझे मोटिवेट करें। जो पहली बार व्यूअर्स हैं, उन्होंने पहली बार देखा है मेरा चैनल, तो उसे सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद दोस्तों।